हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग? बहुत बहुत स्वागत है आपका SUPERFASTCLASSES YouTube channel में। तो गाइज इस वीडियो में हम क्लास टेंथ वालों के लिए सामाजिक विज्ञान यानी सोशल साइंस के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न देखने वाले हैं। गाइज ये आप लोगों का लेसन सेकंड है, भारत मे राष्ट्रवाद। आप लोग का मैं बता दूं कि इतिहास का जो पहला लेसन है यूरोप में राष्ट्रवाद का, उसकी आ, मैंने सारी की सारी जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उसकी वीडियो दो पार्ट में बना चुका है। अगर आप देखना चाहते हैं तो चैनल पे जाकर देख सकते हैं या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मैं उसका लिंक ऐड कर दूंगा। तो देखिए इसका हम लोग का जो भारत मे राष्ट्रवाद है इसका हम लोग का ये पार्ट फर्स्ट है। तो चलिए आपका टाइम वेस्ट न कर तो इस वीडियो को शुरू करता हूँ। देखिए जो हम लोग का फर्स्ट प्रश्न है, रालेट एक्ट क्या था? काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है रालेट एक्ट, जिसे आप लोग रॉलेट एक्ट बोलते हो, लेकिन ये शुद्ध है रालेट एक्ट। ओके, देखिए ये क्या था, तो इसका आंसर आप लोग लिखोगे कि 1919 ईस्वी में पारित एक ऐसा कानून जिसमें भारतीयों पर किसी तरह के मुकदमे को चलाए बिना शंका के आधार पर गिरफ्तार किया जा सकता था। ठीक है, ये था रॉलेट एक्ट। इसका मतलब सिंपल भाषा में आप लोग ये भी आंसर लिख सकते हो, आ, लिख सकते आ, हो कि रालेट एक्ट एक ऐसा कानून था जो, ठीक है, जिसके द्वारा भारतीयों को शंका के आधार पर ही गिरफ्तार किया, आ, किया जा सकता था। ये मतलब रालेट एक्ट था। ओके, तो आई होप आपको ये क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा। चलिए हम लोग का सेकंड क्वेश्चन है, इसे देख लेते हैं। देखिए गाइज आप कहीं भी आंसर खोज लीजिए इनका, ठीक है, जितना मैं आंसर परफेक्ट लिखवाता हूँ ना तो आप लोग का मतलब नोट्स होगा उसमें मिलेगा, ना तो कोई क्वेश्चन बैंक है उसमें मिलेगा, इतना छोटा। गाइज एक क्वेश्चन को लिखने में मैं काफ़ी ज़्यादा सोचता हूँ कि उसको कैसे काट पीट कर छोटा किया जाए, अच्छे मतलब उसमें कैसे मतलब अच्छे अच्छे वर्ड शामिल किए जाए। ओके, तो चलिए जो हम लोग का सेकंड क्वेश्चन है, भारत आने के बाद गांधी जी द्वारा चलाया गया पहला आंदोलन कौन था? ये काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जीके के थ्रू भी काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो देखिए दक्षिणी अफ्रीका से भारत आने के बाद 1916 ईस्वी में, ठीक है, बिहार के चंपारण, देखिए ये चंपारण है न कि चंपारण, काफ़ी लोग अंत में न लिखते हैं, मैं भी न लिखा था लेकिन ये अड़ा है, ठीक है। चंपारण जिले से गांधी जी ने अपने पहले आंदोलन सत्याग्रह आंदोलन की शुरुआत की। तो गांधी जी द्वारा चलाया गया पहला आंदोलन कौन था? सत्याग्रह आंदोलन, आप लोग याद रखना। ओके, तो आई होप आपको इसका भी आंसर क्लियर हो गया होगा। तो चलिए अगला क्वेश्चन जो हम लोग का क्वेश्चन नंबर थर्ड है उसे देखते हैं। देखिए सभी के सभी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सभी के सभी मतलब एकदम परफेक्ट, और आपको मतलब वीडियो अंत तक देख लोगे तो एकदम आपको सभी का सभी याद भी हो जाएगा, क्योंकि मैंने खुद ऐसा मतलब सिंपल भाषा में आंसर लिखा है। तो चलिए हम लोग का जो थर्ड क्वेश्चन है आप लोग देख सकते हो, गांधी जी द्वारा चलाए गए असहयोग आंदोलन पर टिप्पणी लिखिए। जी हाँ गाइस, टिप्पणी लिखिए या कभी या टिप्पणी दीजिए भी लिख देता है, ठीक है, तो वही हुआ मतलब, ठीक है। तो देखिए इसका आंसर आप लोग कैसे लिखोगे, टिप्पणी लिखना हो या टिप्पणी दीजिए। देखिए ये क्वेश्चन आप लोग एग्जाम में तीन मार्क में पूछ देता है या कभी-कभी आप लोग का छः मार्क में भी पूछ देता है, ठीक है। तो देखिए क्या इसका आंसर आप लोग लिखोगे। सबसे पहले क्या असहयोग आंदोलन का मतलब क्या है, तो मैं आपको सबसे समझाता हूँ सबसे पहले कि असहयोग आंदोलन का मतलब क्या है, तो इसका आंसर आप खुद लिख लोगे। देखिए असहयोग नाम से ही असहयोग यानी सहयोग न करना, असहयोग का तो यही मतलब हुआ ना कि सहयोग न करना। तो देखिए जो अंग्रेजी शासन थी भारत आई थी तो भारतीयों के सहयोग से ही तो व्यापार चालू की थी। शुरू शुरू में मान लीजिए भारत आया, मतलब भारत आए अंग्रेजी, मतलब एक दो मतलब जैसे भ्रमण करने आए तो यहाँ के जो शासक थे उनको मतलब सम्मानित किए, फिर कुछ लोग आए तो व्यापार की बातें किए, मतलब इसी तरह धीरे धीरे चालू हुआ। यानी भारतीयों की सहायता से तो ही उनका व्यापार चालू हुआ और उसी तरह उनकी ही सहायता से व्यापार उनका चलता रहा और धीरे धीरे हम पे वो शासन करने लगे। और तब भी, भी यानी शासन करने का क्या मतलब कि हमसे ही वो अपना व्यापार चलाते थे, हमसे काम कराते थे, ठीक है। तो गांधी जी ने क्या किया कि उन्होंने सोचा कि देखिए इनका जो शासन है, ठीक है, भारतीयों के सहयोग से ही चल रहा है, अगर इनका सहयोग बंद किया आ, मतलब कर दिया जाए, सहयोग देना जो भारतीय लोग दे रहे हैं, तो मतलब इनका शासन ढह जाएगा। तो यही उन्होंने सोचकर असहयोग आंदोलन प्रारंभ किया। असहयोग आंदोलन यही था कि मतलब भारतीय सभी भारतीयों को ये संदेश पहुंचाना था कि असहयोग, सहयोग मत करो, किनका, अंग्रेजों का, यानी अंग्रेजी शासन का। तो आई होप आप अब तक आपको मतलब इसका आंसर क्लियर हो गया होगा और आप में से काफ़ी ज़्यादा अगर इसका आंसर भी मैं बताता नहीं हूँ तो लिख लोगे। तो चलिए मैं आपको बता भी देता हूँ। देखिए गांधी जी ने कहा था कि अंग्रेजी शासन भारतीयों के सहयोग से ही स्थापित हुआ था और यह शासन इसी सहयोग के कारण ही चल रहा है। अगर भारतीय इन्हें अपना सहयोग देना छोड़ दे तो कुछ साल के अंदर ही अंग्रेजी शासन, ठीक है, ढह जाएगा। ढह जाएगा यानी आप समझ ही रहे हो, ठीक है। तो क्या होगा, ढह जाएगा तो समझ ही रहे हो कि बर्बाद हो जाएगा, ठीक है। तो ढह जाएगा और स्वराज की स्थापना हो जाएगी। स्वराज यानी अपना राज, यानी हम लोग का अब शासन हो जाएगा भाई, वो ढह जाएगा तो अपना ही तो राज होगा, ठीक है। तो यही उन्होंने कहा था और यही कहकर उन्होंने क्या कहा था कि आ, यही मतलब कहकर और असहयोग आंदोलन को शुरुआत किया था, ठीक है। तो इस, इसके आगे लिख दोगे कि इसी बात को ध्यान में रखते हुए गांधी जी ने असहयोग आंदोलन की शुरुआत की थी, ठीक है। तो आई होप आपको इसका आंसर एकदम परफेक्टली क्लियर हो गया होगा, ठीक है। तो बस चलिए हम लोग आगे चलते हैं। आ, इसको एक बार और पढ़ देता हूं मैं आ, जल्दी से, ठीक है। देखिए गांधी जी ने कहा था कि अंग्रेजी शासन भारतीयों के सहयोग से ही स्थापित हुआ था और यह शासन इसी सहयोग के कारण ही चल रहा है। अगर भारतीय इन्हें अपना सहयोग देना छोड़ दे तो कुछ साल के अंदर ही अंग्रेजी शासन ढह जाएगा, ठीक है। ढह जाएगा यानी वही बर्बाद हो जाएगा और स्वराज की स्थापना हो जाएगी, स्वराज यानी अपना अधिकार हो जाएगा, ठीक है। इसी बात को ध्यान में रखते हुए गांधी जी ने असहयोग आंदोलन की शुरुआत की थी। तो आई होप आपको इसका आंसर क्लियर हो गया होगा। चलिए अब आगे चलते हैं। अगला हम लोग का प्रश्न है, आप लोग देख सकते हो स्क्रीन पे।
केसरी समाचार पत्र क्या है? केसरी समाचार पत्र का प्रकाशन किसके द्वारा किया गया था? तो देखिए मैं आपको बताना चाहूँगा कि केसरी समाचार पत्र का प्रकाशन बाल गंगाधर तिलक द्वारा किया गया था। तो आप लोग याद रखिएगा कि केसरी समाचार पत्र का प्रकाशन, ठीक है, बाल गंगाधर तिलक द्वारा किया गया था। तो आई होप ये क्वेश्चन भी आप लोग को एकदम परफेक्टली क्लियर हो गया होगा। तो चलिए अगला हम लोग का जो प्रश्न है, प्रश्न संख्या पाँच आप लोग देख सकते हो, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ठीक है। जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था? देखिए रॉलेट एक्ट के समय ही ये जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था, ठीक है। कब हुआ था? तो तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी को। तो आ जाए कि जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था, तो आप लोग लिख दीजिएगा कि जलियांवाला बाग हत्याकांड तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी को, ठीक है। यहाँ मैंने ईस्वी नहीं लिखा है तो ये भी लिख सकते हो कि उन्नीस सौ उन्नीस को हुआ था, ये उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी को हुआ था। तो आई होप आपको यहाँ तक क्लियर हो गया होगा। अब चलिए अगले हम पेज पे चलते हैं और कुछ प्रश्न हैं उन्हें हम देखते हैं। तो गाइज अगला हम लोग का प्रश्न है प्रश्न संख्या छः, आप लोग देख सकते हो, खिलाफत आंदोलन, ठीक है, खिलाफत आंदोलन किसके द्वारा शुरू किया गया था? काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है खिलाफत आंदोलन, ठीक है। तो इसका आंसर आप लोग याद रखिएगा, खिलाफत आंदोलन मोहम्मद अली तथा शौकत अली के द्वारा शुरू किया गया था, ठीक है। तो ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है तो आप लोग याद रखिएगा। तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो गाइज अगला हम लोग का क्वेश्चन है, आप लोग देख सकते हो स्क्रीन पे, साइमन कमीशन क्या है। आप लोग थोड़ा मैं जूम करता हूँ इसको परफेक्टली दिखाई दे। आ, ओके देख सकते हो, सॉरी ज़्यादा जूम हो गया। ओके आ, आप लोग देख सकते हो साइमन कमीशन। जी हाँ गाइज, क्या साइमन कमीशन का गठन क्यों आ, किया गया था? ओके, साइमन कमीशन का गठन क्यों किया गया था, इसका विरोध क्यों हुआ, ये क्वेश्चन है। देखिए इसमें दो क्वेश्चन है कि साइमन कमीशन का गठन क्यों किया गया और इसका विरोध क्यों किया गया। तो आप सब लोग जानते हो कि इसका विरोध क्यों किया गया था, क्योंकि साइमन कमीशन एक संस्था थी, ठीक है, जिसमें एक भी भारतीय नहीं थे, इसलिए इसका विरोध हुआ। लेकिन ये आप लोग नहीं जानते थे कि इसकी स्थापना क्यों हुई थी। तो देखिए इसमें आपको सब कुछ मालूम चल जाएगा। देखिए सर साइमन के नेतृत्व में, ठीक है, सर साइमन के नेतृत्व में इस आयोग का गठन किया गया था। ओके, इसका मुख्य उद्देश्य, ठीक है, ये उद्देश्य आप लोग थोड़ा ध्यान दीजिएगा, उद्देश्य, ओके, उद्देश्य भारत में संवैधानिक व्यवस्था की कार्यशैली का अध्ययन करना था, ठीक है। भारत में क्या संवैधानिक जो ठीक है, भारत में संवैधानिक व्यवस्था थी उसका, उसकी कार्यशैली का अध्ययन करना था, ठीक है। इस आयोग आ, में एक भी भारतीय न होने के कारण इसका विरोध हुआ। इसका ये आप आंसर लिख दोगे एकदम परफेक्टली, इसका आंसर आपको मतलब आ, दे दिया जाएगा। ओके, देखिए सर साइमन के नेतृत्व में इस आयोग का गठन किया गया था। इसका मुख्य उद्देश्य भारत में संवैधानिक व्यवस्था की कार्यशैली का अध्ययन करना था। इस आयोग में एक भी भारतीय न होने के कारण इसका विरोध हुआ था। तो आई होप इसका आंसर आपको क्लियर हो गया होगा। चलिए जो हम लोग का अगला प्रश्न है उसे देख लेते हैं। अगला प्रश्न आप लोग प्रश्न संख्या आठ आप लोग देख सकते हो, हिंद हिंद स्वराज नामक पुस्तक किसने लिखी थी? काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हिंद स्वराज नामक पुस्तक किसने लिखी थी? तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि हिंद स्वराज नामक पुस्तक महात्मा गांधी जी ने लिखा था। ओके, तो आप लोग लिख दीजिएगा अगर ये क्वेश्चन है कि हिंद स्वराज नामक पुस्तक किसने लिखा था, ठीक है, तो हिंद स्वराज नामक पुस्तक महात्मा गांधी जी ने लिखा था, ये इसका आंसर है। तो आई होप आपको ये क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा। तो चलिए अगला हम लोग का जो क्वेश्चन है, नौवां प्रश्न आप लोग देख सकते हो स्क्रीन पे क्या है कि सविनय अवज्ञा आंदोलन, ठीक है, सविनय अवज्ञा आंदोलन कब प्रारंभ हुआ था? ओके, ये क्वेश्चन है। तो देखिए गांधी जी द्वारा 1930 ईस्वी में साबरमती से दांडी तक यात्रा करके नमक कानून को तोड़कर सविनय अवज्ञा आंदोलन का शुभारंभ किया गया था। ठीक है, इसका तो आंसर आप छोटे में भी लिख सकते हो, सविनय अवज्ञा आंदोलन कब प्रारंभ किया गया था, तो आप सीधे लिख सकते हो कि सविनय अवज्ञा आंदोलन उन्नीस सौ तीस ईस्वी में प्रारंभ किया गया था। लेकिन देखिए मैंने इसमें इतना बड़ा इसलिए बढ़ाया कि थोड़ा आपको और कुछ पता चल जाए। ठीक है, देखिए यहाँ आप लोग सुने कि देखिए गांधी जी द्वारा उन्नीस सौ तीस ईस्वी में साबरमती से दांडी तक यात्रा करके नमक कानून को तोड़कर सविनय अवज्ञा आंदोलन की स्थापना की गई। तो यहाँ एक पूछ देता है कि किस ठीक है, किस कानून को तोड़कर, ठीक है, आ, आ, मतलब सविनय अवज्ञा आंदोलन की स्थापना हुई, तो नमक कानून को तोड़कर सविनय अवज्ञा आंदोलन की स्थापना हुई, ये क्वेश्चन पूछ देता है। ठीक है, तो यह इस तरह पूछ देता है कि किस घटना के बाद सविनय अवज्ञा आंदोलन की स्थापना हुई, तो नमक नमक कानून के बाद वही सविनय अवज्ञा की स्थापना हुई। तो, तो ये आप लोग याद रखिएगा, काफ़ी ये इंपॉर्टेंट है। तो इस तरह हमने इस वीडियो में नौ प्रश्न लिया था और इसका हम लोग मैं पार्ट टू भी लाऊंगा जल्द। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में भी शेयर करें। तो थैंक यू.